Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी सुपर टेस्टी रेसिपी है मोठ स्प्राउट्स की, जो कि आप नाश्ते में खा सकते हैं अगर वेट लॉस के लिए ट्राई कर रहे हैं, और ये वैसे भी खा सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो स्प्राउट्स बनाने का तरीका तो सबको ही पता होगा, बट नहीं पता है तो मैं बता दूँ आपको। जो मोठ हैं उनको भिगो देना है छः सात घंटे के लिए। उसके बाद उनको अच्छे से निथार कर इस तरीके से कपड़े में बांध कर टांग देना है एक या दो दिन के लिए, और इस तरीके से ये मोठ स्प्राउट्स बन जाएंगे। फिर इनकी हम अच्छे से रेसिपी बनाएंगे। बहुत सारी रेसिपीज़ हैं इनको बनाने के लिए, जो सिंपल वाली है वो मैं आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पे लीजिए मैंने ले लिए हैं कुछ गार्लिक क्लोव्स, और इसमें मैं थोड़ा सा नमक डालूंगी इसको कूटने के लिए, और इसको अच्छे से कूट लेंगे। तो इस जो मोठ हैं वो बहुत ही हेल्दी हैं, इसमें खूब सारे प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन्स होते हैं, फाइबर अच्छी मात्रा में होता है जो आप जो कि आपको वेट लॉस एंड डायबिटीज़ दोनों में हेल्प करता है। तो ये इसमें सारे मसाले हम डाल देंगे, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, हल्दी और नमक थोड़ा सा तो मैंने डाल दिया है, थोड़ा हम बाद में डालेंगे। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम एक पेस्ट जैसा बना लेंगे, लाइक चटनी जैसा कुछ हो जाएगा ये। और फिर इसको हम यूज़ करेंगे हमारे मोठ स्प्राउट्स के लिए। तो बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, बहुत सिंपल मसाले हैं, बट खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप चाहें तो इसको रोटी के साथ भी खा सकते हैं और ऐसे ही स्नैक्स के रूप में या ब्रेकफास्ट के रूप में भी आप इसे खा सकते हैं सैलड की तरह। तो ये मैंने थोड़ा सा तेल गरम कर लिया है, तो तीन से चार बड़े चम्मच मैंने तेल ले लिए हैं यहाँ पे, और इसमें मैंने डाल दिया है जीरा। और जीरा जब तड़क जाएगा तब हम इसमें डालेंगे ये बनाया हुआ पेस्ट, और इस पेस्ट को हम अच्छे से भूनना है हमें, जब तक ये इसका जो कच्चापन है वो नहीं निकल जाता, तेल नहीं छोड़ देता, तब तक हम इसे भूनेंगे। ये लीजिए, देखिए अच्छे से ये भुन चुका है। तो अब इसमें हम डाल देंगे हमारे मोठ स्प्राउट्स एंड थोड़ा सा मैं इसमें नमक डाल दूंगी, क्योंकि नमक हमने जब गार्लिक कूटा था उस टाइम थोड़ा सा ही डाला था, तो और हम थोड़ा सा नमक डाल के थोड़ा सा पानी, जस्ट थोड़ा सा, ताकि ये जो मोठ है वो तले में लगे नहीं, उतना सा पानी डाल के हम इसे पकाएंगे। तो जैसा कि मैंने बोला कि इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में फाइबर होता है जो आपको वेट लॉस में हेल्प करता है, और आयरन होता है जो आपके बोन्स को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है, ब्लड सर्कुलेशन को मजबूत बनाता है। इसके साथ ही कैल्शियम होता है जो बोन स्ट्रॉन्ग करता है। तो इतने मतलब काफ़ी वैरायटी में इसमें <laughs> मिनरल्स एंड विटामिन्स हैं, तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है आपकी हेल्थ के लिए। तो आप ज़रूर इसे शामिल करें अपने डेली लाइफ में, डेली मील में, और चाहे तो ब्रेकफास्ट में खाएं, चाहे तो लंच में, स्नैक्स, डिनर, कैसे भी खाएं, बट एक टाइम के खाने में ज़रूर इसे शामिल करें। और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो लगता ही है साथ के साथ। तो हम चेक करते जाएंगे बीच बीच में कि ये पका है कि नहीं। तो इस बार अच्छे से पक गया। हालांकि हमें थोड़ा सा ये ना खड़ा खड़ा ही अच्छा लगता है, लाइक एकदम अच्छे से पका हुआ नहीं, लाइक एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट पक जाए उतना ज़्यादा अच्छा लगता है ये। और इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा नींबू का रस, इसे और चटपटा बनाने के लिए थोड़ा सा कटा हुआ धनिया। और आपका जो मोठ स्प्राउट्स हैं वो बिल्कुल तैयार हैं बनकर। तो आप ज़रूर इसे बनाएं और बताएं मुझे कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि ऐसी ही tasty tasty and healthy healthy recipes आपको मिलती रहें। मोठ स्प्राउट की एक और रेसिपी मेरे चैनल पे है, वो भी आप देख सकते हैं, बहुत ही ईजी है। तो ज़रूर इसे ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.